Welcome students, welcome back to my channel. आज हम बात करेंगे एमबीबीएस के बारे में कि एमबीबीएस क्या है। जनरली बच्चों को पता नहीं चलता कि कौन सी डिग्री किसके लिए होती है, क्या क्या सब्जेक्ट्स होते हैं। तो इसके लिए इस टॉपिक पे इसलिए मैंने वीडियो बनाया कि आपको पता चल जाए कि एमबीबीएस क्या है। इसके बाद मैं B A M S, B H M S, B U M S इन सब के ऊपर बनाऊंगी कि आपको सारे कोर्सेज पता चल जाएं और उनसे उनके जो सब्जेक्ट्स हैं वो पता चल जाए और कितने कितने ड्यूरेशन का होता है वो पता चल जाए। तो M B B S, M B B S का फुल फॉर्म क्या है? Bachelor of medicine and bachelor of surgery. Courses और ड्यूरेशन की बात कर लेते हैं तो ये कोर्स 5.5 इयर्स का है, जिसमें जो 4.5 इयर्स है वो हमारा एकेडमिक एजुकेशन है और 1 ईयर हमारा मैंडेटरी इंटर्नशिप है। आपका मैंडेटरी होता है इंटर्नशिप, आप उसको बिल्कुल भी ये नहीं है कि आप नहीं कर सकते, आपको इंटर्नशिप करना बहुत ज़रूरी है, ठीक है ना। यूजी डिग्री प्रोग्राम है, याद रखिए जो एमबीबीएस है वो आपका अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम है, इसके बेस पे ठीक है। उसके बाद आपका एमडी होता है, एमएस होता है, उसके बाद डीएम होता है, एमसीएच होता है, ये सारी बाद की चीज़ें आती हैं। अब हम एमबीबीएस की बात करते हैं। एमबीबीएस क्या है? Is the only course in India to become medical officer. MBBS एक ऐसा कोर्स, सिर्फ एकमात्र ऐसा कोर्स है जिससे आप डॉक्टर बन सकते हो। पर ऐसा नहीं है कि B A M S, B H M S वगैरह वाले डॉक्टर नहीं होते, वो भी एक मेडिसिन की ब्रांच है, उनसे भी डॉक्टर बनते हैं। जनरली बच्चों को ये लगता है ना, जैसे यहाँ एक लाइन मुझको ये थोड़ी वो लगती है, जैसे ये है कि एम बी बी एस वाले ही डॉक्टर हैं, B M S, B H M S वाले भी डॉक्टर हैं, ठीक है ना, वो भी मेडिसिन ही पढ़ते हैं। तो मैं आपको बता देती हूँ, जैसे एम बी बी एस में अगर हम फर्स्ट ईयर की बात करें तो आपका एनाटॉमी, बायोकेमिस्ट्री, फिजियोलॉजी है, देन सेकंड में microbiology, pharmacology, pathology, third year में और सब्जेक्ट है, टोटल 19 सब्जेक्ट्स होते हैं। उसके बारे में हम अच्छी तरीके से बात करेंगे। It is the course with hand on training for 5 years long. The student interact with the patient and get practical knowledge and disease. इसमें क्या होता है, आपको एक तो अकेडमिक्स तो पढ़ना होता है, साथ साथ आपका क्लिनिकल एक्सपोजर होता है, जिसमें आप लोगों को देखते हो, पेशेंट्स होते हैं उनको देखते हो एंड उनकी जो जैसे किस डिजीज़ से वो सफ़र कर रहे हैं उसके बारे में सीखते हो कि क्या है डिजीज़, क्या उस डिजीज़ की पैथोलॉजी है, तो इन सारी चीज़ें आप सीखते हो, ठीक है। अब आगे आते हैं the skill required to make a career, क्या होता है इसका, क्या क्या है। Ability to work with team, deep interest of being helping profession, good stamina, responsible attitude, patient and compassion, constant constant updating of skill and knowledge, mental awareness. देखो यार, कोर्स बहुत बड़ा होता है, 5.5 इयर्स का है, 19 सब्जेक्ट है। सबसे इंपॉर्टेंट होता है आप कितने कंसिस्टेंट हो, आप कितने लगोरियस हो, तो ये आप ये कर सकते हो, ठीक है ना। आपके अंदर कितनी सीखने की क्षमता है, इसलिए ये नहीं कि M B B S is just about to wear white coat and stethoscope, आपको पढ़ना भी पड़ेगा। अब हम बात करते हैं एलिजिबिलिटी एंड एडमिशन की। तो इसकी जो एलिजिबिलिटी है उसमें हम बात करते हैं, नीट एग्ज़ाम देना पड़ता है इसके लिए, ठीक है, और 50 परसेंटाइल चाहिए आपको, परसेंटेज नहीं, 50 परसेंटाइल। स्टूडेंट एज सत्रह साल से लेके पच्चीस साल होनी चाहिए for general category S T S C के लिए थर्टी तक जाती है। और तो आपको एज लिमिट्स पता चल गई कि सेवनटीन ईयर्स तो होनी ही चाहिए, ठीक है। आपके पास अटैम्प्ट का कोई लिमिट नहीं है, आप जितनी चाहे उतनी बार एमबीबीएस का एग्ज़ाम जो नीट एग्ज़ाम है ये दे सकते हो। To get admission into MBBS program in India, student have to complete their plus two education with physics, chemistry, biology and score minimum fifty percent marks और फोर्टी परसेंट मार्क्स होते हैं रिजर्व कैटेगरी के लिए। तो जैसे आपको पता है, आपको अपनी जो प्लस वन प्लस टू है, जो आपकी प्लस टू है, ठीक है ना, आपके पास उसमें पीसीबी सब्जेक्ट होना चाहिए। अगर आपके पास बोथ है तब भी ठीक है। वैसे जो ये नहीं कि आपका पीसीएम है एंड आप नीट का एग्ज़ाम देने जा रहे हो, ऐसा नहीं, आपके पास बायोलॉजी होना बहुत ज़रूरी है, जिसमें आपको एटलीस्ट अपना स्कोर आपका फिफ्टी परसेंटेज होना चाहिए, ठीक है ना। एंड अब करियर एंड जॉब की बात करते हैं भाई, ये तो बहुत वो है। अगर आपके पास after the completion of MBBS course the first question arise in your mind what after MBBS की, एमबीबीएस के बाद क्या है, the medical, देखो जब आपका कोर्स पूरा हो जाता है तो आप एक प्रिस्क्राइब डॉक्टर बन जाते हो, ठीक है ना। The medical graduate are entitled to use the term doctor to his or her name and they are good job and career opportunity for student after getting a degree as a doctor, ठीक है। आपके पास बहुत सारे हैं, उसमें क्या होता है आफ्टर एमबीबीएस आप क्या कर सकते हो, आप एक जर्नल फिजिशियन बन सकते हो, ठीक है, आप रिसर्च में जा सकते हो, आप मेडिकल ऑफिसर बन सकते हो, आप हेल्थ मिनिस्ट्री में जा सकते हो, आप अपना नर्सिंग होम खोल सकते हो, या फिर आपको अगर एमबीबीएस के बाद पढ़ाई करनी है, जैसे आपको एमडी करना है, अपना एमबीबीएस एमडी करना है, एमसीएच करना है, डीएम, या आप सबको आगे और पढ़ाई करनी है, किसी चीज़ में स्पेशलिटी करनी है, तब आप आपने आगे के एग्ज़ाम दे सकते हो। Many medical graduate are much in demand to study and research the different areas in bio engineering. अब देखो जॉब प्रोफाइल में क्या क्या आपके, आप एज अ जूनियर डॉक्टर बन जाओगे, physician, junior surgeon, researcher, scientist, ये सारी चीज़ें। अब बात करते हैं सैलरी, कितना सैलरी, पहले मैं आपको बताती हूँ जो एमबीबीएस स्टूडेंट होते हैं, वो जो उनका फिफ्थ ईयर होता है, जिसको हम बोलते हैं इंटर्नशिप वाला ईयर, उस ईयर में कॉलेज वाइज होता है, most of the college fifteen thousand per month उनको देते हैं। कुछ कॉलेज जैसे एम्स दिल्ली होगा वहाँ थर्टी थाउजेंड पर मंथ मिलते हैं, तो ये सैलरी होती है। उसके बाद क्या होता है, आप as a junior doctor after your completing your internship you can work as a junior doctor, जिनमें से आपको हर महीने थर्टी फाइव थाउजेंड या ट्वेंटी थाउजेंड मिलेगा, पर after getting the experience you can get one lakh, one point five lakh इतना मिल सकता है। यार उसके बाद आप अपना एज अ नर्सिंग होम भी खोल सकते हो। I hope आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करना। आपको कोई डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हो। Thank you.